मैं दक्षिण डकोटा के ब्लैक हिल्स पर हूँ। मौसम फिर से बदल चुका है और मुझे नीचे घाटी तक पहुंचना है। बारिश की वजह से ग्रेनाइट पर फिसलन हो चुकी है और मुझे दूसरे रास्ते से जाना होगा। आगे एक पाइन का पेड़ है और मैं उसका इस्तेमाल कर सकता हूँ।
जरा संभल के आना, यहाँ आगे बहुत ज्यादा गहराई है। मैं अपना बैकपैक उतार देता हूँ क्योंकि यहाँ पेड़ की बहुत सी टहनियां निकली हुई हैं। एक बार मेरा बैकपैक एक पेड़ में फंस गया था और मैं उसके साथ लटका रह गया था। अब ये जरा ठीक लग रहा है। मैं इसे जैकेट के नीचे रखूंगा तो ये बचा रहेगा।
मैं कूदकर डाली तक पहुंचा हूं। डाली मुड़ी हुई है पर यह मजबूत है।
काफी पुराना पाइन का पेड़ है, ज्यादा रेजिन मतलब लचकदार डालियां।
पर यहां एक समस्या है, मजबूत और हरी डालियां पेड़ के ऊपर की तरफ हैं और तेज बारिश की वजह से यहां काफी ज्यादा फिसलन है।
अब मुश्किल यह है कि यहां पर डालियां खत्म होती जा रही हैं। जितना लगता है उतना आसान नहीं है। अब यहां से सिर्फ करीब 15-20 फुट नीचे जाना है। देखता हूं कोई सहारा मिलता है या नहीं।
अब टहनियां खत्म हो चुकी हैं। मैं चट्टान का सहारा लेते हुए नीचे उतरूंगा।
ओके।
यहां सर्दी और बारिश के बावजूद डिहाइड्रेशन हो सकता है। इस इलाके में हर 2 घंटों में आपके शरीर के अंदर से 1 लीटर पानी कम हो सकता है। आपको यहां लगातार पानी पीना चाहिए। यहां तक सही सलामत पहुंचा हूं और अगली चुनौती के लिए तैयार हूं। मैं ब्लैक हिल्स के इलाके से लगभग बाहर निकल चुका हूं और रात के लिए रुकने की जगह ढूंढ रहा हूं। अब तक कोई ऐसी जगह नहीं मिली, पर एक चीज जरूर मिली है जिससे रात को मदद मिलेगी।
यहाँ पर ये कैट टेल्स हैं और इन्हें ये नाम इसलिए मिला क्योंकि ये बिल्कुल बिल्ली की किसी पूंछ जैसे दिखते हैं, बूढ़ी बिल्ली की पूंछ जैसे। जलाने के लिए ये एक बढ़िया चीज है क्योंकि ये बहुत आसानी से जलने लगते हैं। मुझे लगता है कि रात को रुकने के लिए ये जगह उतनी बुरी नहीं है। मैदानी इलाके में पहुंचने के बाद मुझे बस खुली जगह मिलेगी, वहां काम की चीजें नहीं होंगी, लेकिन यहाँ पेड़ों के बीच मुझे बहुत कुछ मिल सकता है।